तो इंडिया ने कहा सॉरी पाकिस्तान। अगर ये बात सुनकर आपको शौक लगा हो तो बता दूं, इससे पहले जो पाकिस्तान ने कहा था वो और भी ज़्यादा शॉकिंग था पूरी दुनिया के लिए। पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन आते हैं और कहते हैं कि इंडिया का फायर हुआ है पाकिस्तान की तरफ, और तब से ये आशंकाएं और ये बातें शुरू हो गई कि अब इंडिया का इस पे रिएक्शन क्या होगा। फाइनली इंडिया सामने आया, कहा यस, हमारा एक मिसाइल मिसफायर हुआ है, गलती हुई है, वो पाकिस्तान की तरफ गया है, पाकिस्तान के उसने एयर स्पेस को ब्रीच किया है और 124 किलोमीटर अंदर जाकर उसने डैमेज किया है। We are sorry for that, we regret that, sorry Pakistan. और अभी तक तो पाकिस्तान ने बहुत मैच्योरिटी के साथ इसे डील किया है। दोनों ही देश जब इस तरीके की घटना में आमने सामने हुए, पूरी दुनिया, खासतौर से यूरोपियन मीडिया जो है, उसने ये सुगबुगाहट शुरू कर दी कि देखिए दो न्यूक्लियर वेपन आर्म्ड कंट्रीज किस तरह से बिहेव कर रहे हैं। लेकिन जितनी मैच्योरिटी के साथ इंडिया और पाकिस्तान ने अभी तक इस मुद्दे को डील किया है, काबिल तारीफ़ है। और इस तरीके की मिसाइल मिसफायरिंग की घटनाएं कोई नई नहीं है। अभी रशिया यूक्रेन की जो लड़ाई चल रही है उसमें आपने देखा होगा बहुत सारे रशियन मिसाइल्स जो हैं मिसफायर हुए हैं। कभी बांग्लादेश के क्रूज़ को हिट किया है, कभी रोमानिया के क्रूज़ को हिट किया है। तो इस तरीके की घटनाएं नई नहीं हैं। इससे पहले 2016 के आसपास ताइवान ने भी गलती से एक चाइनीज़ फिश बोट को हिट कर दिया था अपने मिसाइल से, और उस वक्त चाइना और ताइवान ने भी बहुत मैच्योरिटी के साथ इस मुद्दे को डील किया था। अमेरिका के भी मिसाइल मिसफायर हुए हैं और टर्की पे जाकर लगे हैं। वहाँ पर तो कुछ लोगों को चोटें भी आई थी, लेकिन दोनों नेटो कंट्रीज़ ने आपस में मिल बैठ के बातचीत करके मुद्दे को रिजॉल्व कर लिया। यूके का एक मिसाइल फ्लोरिडा के आसपास जाकर गिरा था, ट्राइडेंट मिसाइल फेलियर कहते हैं इसे, लेकिन वहां पर भी मैच्योरिटी के साथ इशू डील किया गया। कहने का मतलब यह है कि ये मिसाइल मिसफायरिंग जो है ये कोई बहुत नई घटना नहीं है, लेकिन हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में कुछ भी हो जाए और बवाल ना हो, ऐसा हो नहीं पाता है। लेकिन लकीली अभी तक इस मुद्दे पे बहुत मैच्योरिटी दिखाई दे रही है। मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि अगर यही गलती पाकिस्तान की तरफ से हुई होती, अगर गलती से पाकिस्तान का कोई मिसाइल इंडिया की ज़मीन पे आकर लगता, तो क्या हम इतनी मैच्योरिटी दिखा पाते? क्या हमारे ऑपोजिशन के लीडर्स हैं वो जिम्मेदारी का उस वक्त एहसास कराते कि एज ए नेशन इस तरीके की घटनाओं पे हमें कैसा रिएक्शन देना चाहिए? और क्या अभी भी पाकिस्तान के जो पॉलिटिशियंस हैं, जो सत्ता में हैं और नहीं भी हैं, इस मुद्दे पे शांत बैठेंगे? क्या इस मुद्दे को पॉलिटिकली इनकैश करने की कोशिश नहीं की जाएगी? और अगर ये कोशिश कामयाब नहीं होती है तो ट्रस्ट मी, चुनाव के वक्त बहुत सारे नेता जो जनता को सिर्फ कमोडिटी समझते हैं, उनको लगता है कि जनता जो है, लोग जो हैं, वो एक वस्तु है जिसे किसी एजेंडे के साथ चलाया जा सकता है, उनकी गलतफहमी दूर होगी। फिलहाल मैं इंडिया को, पाकिस्तान को, दोनों को थैंक यू सो मच कहना चाहता हूं फॉर दिस मैच्योरिटी, और ये कहना चाहता हूं वेस्टर्न मीडिया से कि अपनी हिपोक्रेसी को थोड़ा छोड़ें, थोड़ा समझें कि हमसे कहीं ज़्यादा लड़ाइयाँ यूरोप ने लड़ी हैं। दो दो विश्व युद्ध, हालांकि उन विश्व युद्धों को अगर आप देखें तो 10-12 देश ही आपस में लड़ रहे थे, उसे विश्व युद्ध क्यों कहा जाता है ये भी एक डिबेट की बात है। लेकिन ज़्यादा लड़ाइयाँ यूरोप के देशों के बीच में हुई हैं, अभी तक हो रही हैं, और इल्ज़ाम आपस में तनाव बढ़ाने का इंडिया, पाकिस्तान और एशियन कंट्रीज़ पे अक्सर लादा जाता है। ज़रा सोचिए, जिस तरीके से यूरोप यूनाइटेड है, जिस तरीके से यूरोप के सारे देश आपस में बिजनेस इंटीग्रिटी के साथ रहते हैं, अगर एशियन कंट्रीज़ आपस में बिजनेस करने लग गई खुल के, तो यूरोप की हालत क्या होगी। सारी एशियन कंट्रीज़ को छोड़ भी दीजिए, सिर्फ ये सोचिए कि पाकिस्तान, इंडिया, चाइना, अगर इन तीनों देशों के दोस्ती भरे रिलेशन हो जाते हैं, कहाँ जाएगा यूरोप और कहाँ जाएगा अमेरिका। हालांकि ये नहीं हो पाता है, इसमें हमारे पड़ोसियों का भी कुछ हाथ है और कुछ तो हमारा भी होगा। एनी which वे, मैं फाइनली आपसे यही जानना चाहूँगा कि ये जो मिसाइल मिसफायर वाली गलती है जो इंडिया की तरफ से हुई है और पाकिस्तान ने मैच्योरिटी के साथ इसे डील किया है, अगर पाकिस्तान की तरफ से होती तो क्या हम ये मैच्योरिटी दिखा पाते? क्या हमारे यहाँ के political and social media scenarios हमें ऐसा करने देते? आपकी ओपिनियन ज़रूर शेयर कीजिएगा और वीडियो भी शेयर कीजिएगा। Take care.